तो नमस्कार एवरीवन, कैसे आप सब? बढ़िया। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे हैं। hotel इंडस्ट्री हमेशा खुश होता है और खुश तो आपको होना ही क्योंकि आप Ganesh Das Hotelier के चैनल में जो हो। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले है, खुद को अपग्रेड करने की वीडियो। अगर इंडियन चाइनीज में काम कर रहे हो तो कहीं पर लिखा नहीं कि आप तंदूर मत सीखो, अपने आप को जितना अपग्रेड करोगे उतना आगे जाओगे। ऑलराउंडर का मांग हमेशा होता है, इसीलिए मैं लेके आऊँ आप लोगों के लिए तंदूर के चार मास्टर मसाला के रेसिपी जो बहुत ही आसान तरीके से दिखाया गया है, स्टेप बाय स्टेप, बिल्कुल हिंदी में। तो बिना स्किप करके वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल में न्यू आए हो तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप इस चार मास्टर मसाला सीख जाते हो तंदूर के तो इसे कई सारे डिशेस आप बना सकते हो, जैसे कि पनीर tikka हो गया, चिकन tikka हो गया, चिकन अजवाइन tikka हो गया, पनीर टकाटक हो गया, चिकन टकाटक हो गया, ऐसे बहुत सारे डिशेस आप बना सकते हो। और ये छोड़ के भी आप उतना सारे डिश खुद से भी डेवलप कर सकते हो इन चारों मसाला से, इससे बाहर कुछ मसाला नहीं होता है। तो चलिए देखते हैं स्टेप बाय स्टेप।
तो चलिए शुरू करते हैं येलो मसाला से। येलो मसाले के मैं ले लिया हूँ मस्टर्ड ऑयल और अब मैं ऐड कर दूंगा इसमें टर्मरिक पाउडर एक टीस्पून। टर्मरिक पाउडर को पकाना नहीं है, जस्ट तेल को वार्म करना है और तुरंत के तुरंत आपको इस तरह से उतरना है, क्योंकि ये जल जाएगा तो आपका मसाला बहुत ही खराब हो जाएगा। खाली कलर के लिए मैं यूज़ करूँगा क्योंकि मैं कोई भी ऐसे आर्टिफिशियल कलर यूज़ नहीं करूँगा, यही कलर होगा। तो ऐड कर लिया मैं हंग कार्ड तीन टेबल स्पून। अब मैं ऐड करूंगा मेरा organic colour mustard oil and turmeric powder. Add कर लूंगा काजू पेस्ट। तो चलिए देखते हैं काजू पेस्ट कैसे बनाते हैं। काजू पेस्ट बनाने के लिए मैं काजू और ले लिया हूँ पीनट। थोड़ा कॉस्ट कंट्रोल के लिए मैंने 50% पीनट ऐड किया हुआ, आप भी ऐसा कर लेना। कुछ नहीं करना है, दो से तीन घंटे इसको भिगो देना है, फिर इसको पीस लीजिए तो आपका काजू पेस्ट तैयार हो जाएगा ठीक इसी तरह से। मैंने ऐड कर लिया दो से तीन table spoon of milk. Add करूँ मैं छोटे छोटे दो cube of cheese, cheese milk और एक काजू और पीनट जैसे ऐड हो जाएगा, बहुत अच्छा पेस्ट हो जाएगा। और इसी कारण मैं बोलता हूँ मेरे चैनल में रहो और ये सब ट्रिक्स और टिप्स सीख के रखो जो आपको आगे जाके बहुत काम आएगा। एकदम यूनिक स्टाइल में हमारा हर एक रेसिपी होता है। ऐड कर रहा हूँ हमारा काजू पेस्ट, ऐड कर लिया मैंने शुगर, ऐड कर लिया मैंने जीरा पाउडर, ऐड कर रहा हूँ मैं गरम मसाला, ऐड करूँगा जीरा पाउडर, ऐड करूँगा चाट मसाला, ऐड कर रहा हूँ हल्दी पाउडर यानी टर्मरिक पाउडर, देगी मिर्च, Kashmiri मिर्च, ऑनियन पाउडर, जीरा पाउडर, कस्तूरी मेथी। हमारा ये येलो मसाला है तो ध्यान रहे यहाँ पे देगी मिर्च, Kashmiri मिर्च बहुत कम यूज़ करना है। ऐड करूँगा ब्लैक सॉल्ट, अदरक लहसुन पेस्ट, क्रीम, लेमन जूस।
ऐड करूँगा ब्लैक पेपर पाउडर। हमने सारे मसाला ऐड कर लिया है। अब बारी है हुई से इस तरह से मिलाना और आपका येलो मसाला हो जाएगा तैयार। और इसी मसाले से आप बना सकते हो वेज नॉन वेज में कई सारे टिक्कास और बारबेक्यू आइटम्स। इसी मसाले से मैं बना लिया था आज लखनऊ ही चिकन tikka, जो आपके सामने बहुत जल्दी मैं लेके आऊँगा। अब जो मसाला हम बनाने जा रहे हैं वो हर किसी के दिल में रहता है, tandoori tikka masala, जिससे आप बना सकते हो चिकन tikka, मटन tikka, पनीर tikka, सब कई सारे डिश। तो चलिए शुरू करते हैं। पैन को हल्का गर्म करिए, ऐड करिए Kashmiri red chilli, तो हमारा नेचुरल कलर हो गया जो हम लोग Red Tikka Masala में यूज़ करेंगे। ध्यान रहे यहाँ पे आपको ऑयल को पकाना नहीं है, बहुत गर्म नहीं करना है, जस्ट वार्म करना है और चिली पाउडर ऐड कर देना है तो आपका ये ऑयल रेडी हो जाएगा। ऐड कर लूँगा 250 ग्राम कार्ड। बाकी इंग्रेडिएंट्स कितना डालना है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालना है, आप थोड़ा चेक कर लेना। ध्यान रखना इसमें हैंग कार्ड यूज़ करना है, नॉर्मल कार्ड यूज़ करोगे तो tikka में वो लगेगा नहीं, वो गिरेगा। अभी मैं ऐड कर लूँगा हमारा नेचुरल जो ऑयल कलर बनाया था हमने मस्टर्ड ऑयल और रेड चिली पाउडर से, वो ऐड कर लेना है आपको कलर के लिए। ऐड करूँगा सॉल्ट, ऐड करूँगा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर, ऐड करूँगा दिगी मिर्च पाउडर, ऐड करूँगा Kashmiri मिर्च पाउडर जो कलर में काम आएगा, ऐड कर लूँगा coriander powder, kitchen king powder, add करूँगा थोड़ा सा शुगर पाउडर। ऐड कर लेते हैं गरम मसाला, चाट मसाला, ऑनियन मसाला और जीरा पाउडर। ऐड करूँगा कस्तूरी मेथी, ऐड करूँगा ब्लैक पेपर पाउडर, ऐड कर रहा हूँ अदरक लहसुन पेस्ट और ऐड करूँगा हमारे रेसिपी का एक यूनिक चीज़ जो है बेसन का घोल। पहले देख लेंगे कैसे बनाते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा इसका काम क्या है। तो पहले ऐड कर लीजिए पैन में ऑयल, फिर जैसे ऑयल गर्म होता है ऐड कर दूंगा बेसन और इसको बहुत ही लो फ्लेम पे पकाना, आपको बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए, बस ऑयल में बेसन मिल जाना चाहिए, ठीक इसी तरह से। इस तरह से बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको पकाते रहिए और लाम्स फ्री करिए। देखिए ये जो इंग्रेडिएंट्स मैं ऐड कर रहा हूँ उसका कारण क्या है, क्योंकि ये जैसे ऐड कर दो एक सीक्रेट रेसिपी है, आपको काफ़ी टाइम देना tikka masala निकल जाता है, लगता नहीं, बराबर पकड़ता नहीं है। ये ऐड करने में ये पूरा मसाले को पकड़ के रखेगा। अभी मैं ऐड कर लूँगा ब्लैक सॉल्ट, ऐड करूँगा काजू पेस्ट। इसी तरह से जैसे आपका सारे मसाला ऐड हो जाता है, मैं इसका मदद से सब मिला लूँगा और इसी तरह से मिलाते मिलाते आपका तैयार हो जाएगा Red Tikka Masala, जिससे आप कई सारे डिशेस बना सकते हो, खुद भी नए नए डिश डेवलप कर सकते हो इसी में से। तो आप भी एक नया डिश ट्राई करना और मेरे को टैग करना और कमेंट में बताना आपने क्या बनाया था। आप बनाते हैं हैदराबादी Green Tikka Masala. तो मैंने इसके लिए ले लिया हूँ एक मिक्सर, उसमें मैं ऐड कर रहा हूँ पालक, ऐड करूँगा थोड़ा सा धनिया यानी coriander, ऐड कर रहा हूँ अदरक, ऐड कर रहा हूँ चीज़, ऐड करूँगा मैं green chilli और ऐड करूँगा मैं यहाँ पे पुदीना का पत्ता और ऐड कर रहा हूँ मैं यहाँ पे लेमन जूस, ठीक इसी तरह से।
लेमन जूस को पहले से निकाल के मत रखना क्योंकि बिटर होता है, हो जाता है, कड़वा हो जाता है, इसलिए इसे कट के रखो और रियल टाइम ऐड करो। अब मैं ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे 100 ग्राम जैसा hang curd. Hang curd use करना बहुत ज़रूरी है, नॉर्मल दही यूज़ मत करना क्योंकि आपका ये बहुत ही थिन हो जाएगा। तो चलिए अब पीस लेते हैं हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स को। तो इस तरह से मैंने पीस लिया था और तैयार हो गया था हमारा ये मसाला। इस मसाला अभी तैयार नहीं है, इसमें काफ़ी इंग्रेडिएंट्स अभी डालना बाकी है। तो सबसे पहले मैं ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे hang curd one second 150 grams. Add कर लेते हैं काजू पेस्ट। फिर मैं ऐड कर लूँगा यहाँ पे black pepper, sugar, white pepper, amchur powder, turmeric powder, धनिया पाउडर एंड जीरा पाउडर। ऐड कर लेते हैं गरम मसाला, ऑनियन पाउडर, अमचूर पाउडर और ऐड कर लूँगा बेसन का घोल। ऐड करिए क्रीम और ऐड करूँगा लेमन जूस। फिर इसको मिलाते रहिए तो आपका तैयार हो जाएगा Green Tikka Masala, जिसमें से आप सैकड़ों डिश ग्रीन का बना सकते हो।
अगर आप hotel इंडस्ट्री से बिलोंग नहीं भी करते हैं और Cooking आपका पैशन है और मेरे साथ रह के आप अपने करियर को hotel इंडस्ट्री में आगे बढ़ाना चाहते हो तो नीचे दिए गए नंबर में कॉल्स कर सकते हो, जहाँ पे हम लोग प्रोफेशनल Cooking सिखाते हैं विदाउट एनी फीस।
तो चलिए आप बनाते हैं हम सबका favourite white creamy tikka masala. Add कर लूँगा ढाई सौ ग्राम हैंग कार्ड। देखिए कौन सा इंग्रेडिएंट्स कितना परिमाण डालना है वो मेरे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, तो वह चेक कर लेना आप। अभी हमारा ऐड करेंगे मिस्ट्री इंग्रेडिएंट्स, जिसको हम करते हैं बेसन ऑयल। इसको ऐड कर देने से आपका जो भी लगाओ चिकन tikka या पनीर tikka, उसमें से मसाला कभी छोड़ के बाहर नहीं आएगा। तो चलिए आप ऐड कर देते हैं क्रीम। ऐड कर लूँगा मैं काजू पेस्ट। देखिए इंग्रेडिएंट्स थोड़ा भी स्किप मत करना, छोटे छोटे जगह में काफ़ी सारे मसाला डैश किया है तो आपका मसाला ख़राब हो सकता है। ऐड कर दिया मैंने यहाँ sugar powder, black salt, turmeric powder, मैं कर लूँ गरम मसाला, चाट मसाला, येलो चिली पाउडर और ऐड करूँगा अदरक लहसुन का पेस्ट। ऐड कर लीजिए लेमन जूस, ऐड कर लीजिए ब्लैक पेपर पाउडर, ऐड कर लीजिए ऑनियन पाउडर और ऐड कर लूँगा मैं कस्तूरी मेथी, ऐड करूँगा जीरा पाउडर और स्नोप पाउडर। विस्क का मदद से इस तरह से आप मिलाते रहिए और अपना मसाला तैयार कीजिए। मसाला अभी तक पूरी तरह से तैयार नहीं हुआ, उससे पहले सुन लेते हैं हमारे Ganesh Das Hotelier क्या कह रहे हैं।
देखिए इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत टाइम हमने स्पेंड किया है, तो आप लोग एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो थोड़ा भी आपको काम का लायक हुआ है तो आप प्लीज एक लाइक कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.
जैसे आपका सारे मसाला ऐड हो जाता है, मैं इसमें ऐड कर दूंगा क्रीम, क्योंकि ये White Tikka Masala है तो उसको लगना चाहिए क्रीमी। तो इस तरह से जैसे मैं क्रीम ऐड किया, ये हो गया क्रीमी और इससे आप बना सकते हो सैकड़ों मज़ेदार रेसिपी। तो रेसिपी कैसे लगा जरूर आप लोग कमेंट में बताना। Thank you so much, bye bye.